स्वास्थे और सौंधरी के वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बिल आइकल को क्लिक कर देख ताकि हमारे आने वाले वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थे और सौंधारी में आपका एक बर फिर से स्वागत है आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बालो में कच्चा आवला का पानी लगाने के कुछ बहतरे इन फायदों के बारे में बालो को लंबा, घना वा मुलायम बनाने के लिए आवले का पानी किसी वरदान से कम नहीं है आवले के पानी में एंटी ऑक्सिडेंट के साथ साथ विटामिन ए, विटामिन सी, विटामिन ए, आईरन, प्रोटीन, कार्वो हाइडरेट, कैल्शियम, पोटेशियम, मैगनेशियम जैसे कई ऐसे पोशुक तत्व पाई जाते हैं जो बालो के लिए काफी फाइदेमन माने जाते हैं आवले का पानी को नियमिक अपने बालो में लगाने से बालो का जढ़ना यानि हेर फॉल में काफी कमी आती है यदि आप अपने बालों को नेच्रल तरीके से पेंपर करना शाहती हैं इसके लिए एक कच्छा आमला ले ले इसके बाद इसे साफ पानी से अच्छे से धूले जब यह अच्छे से धूल जाए तब इसे छोटी छोटी टुपरों में काटे अब एक बॉल में कटे हुए आमले को डाल दे इसके बाद इसमें एक कब पानी डाल कर राद भड के लिए छोड़ दे ऐसा करने से आमले का सारा पोशक दद्व पानी में अच्छे से घुल जाएगा अगले सुवा इस पानी को छन्नी की मदद से चान कर अलग कर ले अब यहां आमले का पानी इस्तमाल में लाने के लिए तैयार हो चुका है इस पानी को आप वन वी के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं आमले के पानी को बालो में लगाने से पहले अपने बालो को कंगे करके सुलजा ले इसके बाद कॉर्टिन की सहायता से इसे अपने पूरे बालों में अच्छे सप्लाई कर ले इसके बाद उंगलियों की सहायता से अपने स्केल्प की धीरे धीरे मसाज करे मसाज करने से स्केल्प के ब्लड सर्क्लेशन में सुधार होता है जिससे बालों की हेल्थ अच्छी होती है एक से दो घंटा इस अपने बालों में लगा रहने दे फिर पानी से बाल धोले रोजाना सुभर नहाने से पहले इस प्रोसेस को करने से बहतर रिजर्ट देखने को मिलते हैं आमला का पानी बालों के लिए काफी फायद मन माना जाता है नियमित इस पानी का इस्तमाल करने से बालों से जुड़ी तमाम समस्या हैं धीरे धीरे दूर होने लगेंगी चैनल को सब्सक्राइब कर लिए जता हमारी बूरी पसंद आई हो तिसे लाइक और शेर चरूर करें ताकि इसी तरह हम नएनी जानकारिया आप तक पहुचाते रहें धन्यवाद